इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
ADEL Causticum. हाँ हाँ प्रदूषण हेपेटोजेनिक टॉक्सिमिया और यकृत अपर्याप्तता जैसी जीवित संबंधी चिंताओं को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। ये दवा लसीका ग्रंथियों, साइनसाइटिस और हाइपोटेंशन को शांत करने के लिए बहुत अच्छी तरह से काम कर सकती है। इसके बहुत सारे मानसिक लाभ हैं और ये तंत्रिका तनाव को प्रबंधित करने और एकाग्रता बढ़ाने में मदद कर सकता है। ये सिर, आंख, नाक और पेट से संबंधित चिंताओं को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये हेपेटोजेनिक टॉक्सिमिया और लिवर अपर्याप्तता जैसी लिवर संबंधी चिंताओं को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। दो, ये लसीका ग्रंथियों को शांत कर सकता है और साइनसाइटिस और हाइपोटेंशन को कम कर सकता है। तीन, ये तंत्रिका तनाव, उदासी और उदासीन मनोदशा को कम कर सकता है। चार, ये स्ट्रैबिस्मस को प्रबंधित करने और गले में सूखापन को कम करने में मदद कर सकता है। पाँच, ये भेंगी आंखों को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। छह, यह नाक की रुकावट और नकसीर से राहत दिला सकता है। सात, ये सूखे गले और सफ़ेद गांठ वाली खांसी को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। आठ, ये लीवर और किडनी से संबंधित बीमारियों को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। नौ, ये त्वचा की सफ़ेदी को कम करने में मदद कर सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।